हेलो दोस्तों, आज हम लोग caliper Vernier से कैसे मेजरमेंट लेते हैं और उसका स्केल कैसे काम करता है, उसका पार्ट क्या कौन कौन सा है। अभी देखिए इंटरनल जा है और ऊपर में एक्सटर्नल जा है, इंटरनल ऊपर में हो गया, इन नीचे वाला एक्सटर्नल जा है। और ये सामने में जो लंबा देख रहे हैं स्केल, ये है इसका caliper Vernier का स्केल। और ऊपर में छोटा सा दिया है वो लॉकिंग स्क्रू है, मेजरमेंट करने के बाद उसको लॉक कर दिया जाता है। और एक रहता है इंपेरियल स्केल और एक होता है मैट्रिक स्केल। इंपेरियल स्केल को इंचेज बोलते हैं और मैट्रिक को एमएम में बोलते हैं। तो इसका दो मेजरमेंट स्केल होता है। ज़्यादातर हम लोग मैट्रिक मतलब एमएम में ही हम लोग मेजरमेंट करते हैं और किसी भी चीज़ का मेजरमेंट लेते हैं। अभी हम लोग देखेंगे ये नट का बोल्ट है, ये एम एस बोल्ट है, उसका हेड का मेजरमेंट
यहाँ दबाइए दिखाइए दबाइए।
देखते रहो।
कर रहे हैं।
हाँ ना ना
दबा
ये देखिए आपका ट्वेंटी थ्री एम एम है और ये उसका नट है, इसका नट का भी मेजरमेंट अभी हम लोग लेंगे।
ना। दिखाइए।
इसका मेजरमेंट अभी कर रहे हैं, देखिए आपका सामने में मैं दिखा रहा हूँ, वो उसका रीडिंग देखिए,
देख रहा इधर देखिएगा।
आपका ये ट्वेंटी थ्री एम एम आया। और ये दूसरा एक छोटा पतला वाला वाशर है, ये वाशर को अभी अभी मेजरमेंट कर रहे हैं। देखिए वाशर आपका three point two M M है। और ये अभी बेरिंग का, रोलर बेरिंग का ये रोलर है, जिसका डाया अभी हम लोग मेजरमेंट करेंगे।
ये
ये इसका देखिए मेजरमेंट अभी किया, फिर उसके बाद में अभी लेंथ उसका मेजरमेंट कर रहे हैं। थोड़ा इसको नज़दीक से भी दिखा रहे हैं, आपको पता चलेगा। अभी ये बारह का बोल्ट है, इसका देखिए हम लोग थिकनेस देख रहे हैं कितना एम एम है। ये देखिए स्केल में भी आपको दिखेगा, ये बारह एम एम है। और इसका नट, उसका नट भी चेक कर रहे हैं अभी मेजरमेंट।
अभी सारा उधर चला रहा।
चलाने दीजिए।
ये देखिए आपका अठारह एम एम नट का साइज है ओडी। अभी हम लोग ने वाशर, नट और बेरिंग का रोलर और एक अलग से लॉकिंग नट है, उसका मेजरमेंट तीनों का हम लोग बारी बारी से कर चुके हैं।
छोड़ दीजिए दिखाइए।
अभी गियर बॉक्स का ऑयल सील का भी मेज़रमेंट करेंगे, लाइव में चेकिंग करेंगे और उसको देखेंगे कैसे मेज़रमेंट किया जाता है। Caliper Vernier सर्वप्रथम फ्रांस का एक वैज्ञानिक जिनका नाम था पैरी Vernier, उन्हीं के नाम से Vernier का नाम पड़ा है। और उन इसका आविष्कार 1630 ईस्वी में फ्रांस में किया गया। Caliper Vernier से आपका इम्पेरियल में आपका पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो वन तक मेज़रमेंट करते हैं और मैट्रिक में पॉइंट ज़ीरो टू तक प्योर मेज़रमेंट करते हैं। अभी देखिए ऑयल सील का थिकनेस चेक कर रहे हैं और इसका ऑयल सील नंबर है hundred, one thirty and thirteen, मतलब एक सौ, एक सौ तीस और तेरह। अभी आपको Vernier से मेज़रमेंट करते हुए और वो आपको दिखाएंगे कि उसका कितना है। अभी देखिए इसका ओडी, ऑयल सील का ओडी मेज़रमेंट कर रहे हैं। इसको थोड़ा सा जा को फैलाते हैं और उसका एडजस्ट करते हैं। एडजस्ट करने के बाद उसको हल्का सा पीछे से पुश करते हैं और देखते हैं रीडिंग कितना आता है। देखिए, देखिए एक्यूरेट 130 के बराबर में है, 130 है इसका ओडी। देखिए इक्वल, इक्वल में है। अभी इसको थोड़ा सेटिंग करके और उसका आईडी भी चेक करेंगे। Vernier से, caliper Vernier से उसका आईडी अभी चेक कर रहे हैं। इंटरनल जा, इंटरनल जा से अभी देखिए आपको लाइव दिखा रहे हैं। ये देखिए हंड्रेड, पूरा हंड्रेड के ऊपर में आ रहा है। अभी इसका डाया आईडी है, ऑयल सील आईडी, जो शाफ्ट में फिटिंग होता है वो लिप है उसका, ऑयल सील का लिप, उसका डाया है हंड्रेड। देखिए आपको सामने नंबर दिख रहा है hundred, one thirty and thirteen M M, thirteen ये ऑयल सील का साइज है। अभी मैं तीनों ही मेजरमेंट करके आपके सामने मैं दिखा दिया और Vernier के सहायता से आपको वो भी मेजरमेंट करके मैं टोटली हम लोग देख चुके हैं।
ये देखिए, आपका नंबर पूरी तरह से साफ़ दिख रहा है। हाँ तो दोस्तों, ऐसे ही नए नए मैकेनिकल वीडियो देखने के लिए और हमारे वीडियो बने रहने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों, आप लोग केवल वीडियो देख रहे हैं तो ये चैनल भी सब्सक्राइब कर लीजिए और हो सके तो लाइक और कोई दूसरा वीडियो आप देखना चाहते हैं तो उसके बारे में कमेंट्स करके हमें बताएँ, मैं और भी नए नए वीडियो बनाता रहूँगा।